पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर कॉंग्रेस बीजेपी में काटे की टकर देखी जा रही है कई चैनलों की तरफ से चुनावी राज्यों में सर्वे भी कराए गए हैं जिसके बाद बीजेपी की नेंद उड़ी हुई नजर आ रही है दरसल ज्यादा तर राज्यों में कॉंग्रेस की सरकार बनती दिख रही है और शायद ये हार का डर ही कहलाएगा कि बीजेपी ने चुनावी राज्यों के बदले किसी दूसरे राज्यों में बड़ा बदलाव करने की तैयारी की है देखते हैं ये रिपोर्ट चुकी है उत्राखंड की बीजेपी सरकार की तरफ से सबसे पहले इस तरफ तैयारी की जा रही है राज्य सरकार यूनिफर्म सिविल कोड लागो करने की तैयारी में है राज्य सरकार दिवाली के फारण बाद विधान सबा का विशेश सत्र बुलाने वाली है जिसमें यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट पर चर्चा की जाएगी और चर्चा के बाद इस बिल को पास करा दिया जाएगा उत्राखर में डबल इंजन वाली बीजेपी की सरकार है और विपक्ष को डर है कि विधानसभा सिविल पास होने के कुछ ही दिनों में राजिपाल की इस पर मोहर लग जाएगी क्योंकि जहां सिंगल इंजन की सरकार होती है बिल वहीं लटकते हैं और मामला सुप्रिम कोर्ट तक पहुँच जाता है यानि यूसीसी के कानून बढ़ने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा बीजेपी की असम और यूपी सरकार भी यूसीसी को लेकर आगे बढ़ने की तैयारी में है साफ है कि बीजेपी अब चुनावी एजन्डा सेट करने की कोशिश में जुट गई है क्योंकि चार महीने बाद ही देश में लोगसभा चुनावों का एलान हो जाएगा दरसल बीजेपी को सबसे ज़्यादा डर विपक्ष के ओबीसी एजन्डे से लग रहा है राहूल गांदी जिस तरह से ओबीसी के अधिकारों की बात कर रहे हैं उससे बीजेपी के हाथ से ये बड़ा वोट बैंक फिसलता दिखाई दे रहा है देश में करीब आधी आबादी ओबीसी समुदाय की है और ओबीसी कार्ड की कार्ट के लिए बीजेपी यूसीसी का सहारा लेती दिखाई दे रही है लेकिन इंडिया गडबंदन की ओर से पहले ही साफ कर दिया गया है कि चुनाव के मुद्धे बीजेपी ने ही विपक्षी दल सेट करेंगे आपको बता दे कि सुप्रिम कोट के पूर्वजद जस्टिस रंजन प्रकाश देसाई के नेतरित वाली पांस अदलस्यों की कमेटी सरकार को अपनी रिपोर्ट जल्द ही सौपने वाली है डेबी लाइफ की रिपोर्ट